हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है MR. SANJAY VERMA। आज की इस वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अंडरग्राउंड जब हम बिजली फिटिंग कराते हैं तो दीवार के अंदर जो सामान यूज करते हैं उसके बारे में। हमने एक पहले वीडियो बनाई थी, उस वीडियो के अंदर लेंटर के अंदर जो भी सामान यूज होता है तो हमने आपको सारा सामान बताया था और उसके अलावा उनका क्या प्राइस है वह आपको बताया था। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो दीवार के अंदर जो सामान यूज होगा उसके बारे में, यानी कि दोस्तों जो लोहे के बक्से होते हैं, इसके अलावा पाइप होते हैं, बैंड होते हैं, जंक्शन बॉक्स, इस तरह से अनेक प्रकार के आइटम होते हैं, उन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं, यानी कि कौन कौन सा सामान और साथ में उनका क्या मार्केट के अंदर आज के दिन प्राइस चल रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आप लेंटर के अंदर जो सामान यूज होता है उसकी वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक नंबर के ऊपर हम लेते हैं पीवीसी पाइप। पीवीसी पाइप जिसको हम प्लास्टिक के पाइप बोलते हैं, वह हम अंडरग्राउंड फिटिंग के अंदर यूज करते हैं। इन पाइपों का यूज हम जो हमारी दीवार होती है उसके अंदर की तरफ करते हैं और उसके ऊपर लिपाई कर दी जाती है। पीवीसी पाइप का बंडल आता है जिसके अंदर 25 पाइप आते हैं। दीवार के अंदर जो पाइप यूज किया जाता है वह हल्का पाइप यूज किया जाता है, यानी कि बंडल का जो वेट होता है वह अप्रोक्स 10 किलो होना चाहिए। कई व्यक्ति 8 किलो का जो पाइप का बंडल होता है वह भी यूज कर लेते हैं, कई व्यक्ति 12 किलो जो बंडल का वेट होता है वह भी यूज कर लेते हैं, परंतु अप्रोक्स 10 किलो वेट वाला पाइप का बंडल सबसे बेस्ट माना जाता है। पाइप के बंडल का जो प्राइस होता है वह डिपेंड रहता है कि प्लास्टिक का जो प्राइस है वह क्या चल रहा है उसके हिसाब से। वैसे आज के दिन के हिसाब से हम मान लेते हैं कि 10 किलो का जो पाइप का बंडल है उसका जो बंडल का जो प्राइस है वह 1300 रुपये है। जैसे ही प्लास्टिक का रेट ज़्यादा होगा तो इसका रेट भी बढ़ जाएगा, यदि प्लास्टिक का रेट कम होगा तो इस बंडल का रेट भी घट जाएगा। इन पाइपों के अंदर जो बिजली फिटिंग वाली जो वायर होती है वह डाली जाती है। दो नंबर के ऊपर हम लेते हैं कटर ब्लेड। कटर ब्लेड का उपयोग हम जो हमारी दीवार होती है उसको कटिंग करने के लिए किया जाता है। जब हम दीवार के अंदर पाइप डालेंगे तो हमें दीवार को कटिंग करना होगा। दीवार को कटिंग करने के लिए हमें कटर ब्लेड की ज़रूरत होती है। ये जो कटर ब्लेड होते हैं इसको हम कटर मशीन के अंदर लगाकर और दीवार के अंदर आसानी से हम पाइप के साइज की कटिंग कर देते हैं और फिर हम पाइप को दीवार के अंदर फिट करते हैं। यह जो कटर ब्लेड होते हैं यह अलग-अलग साइज़ के आते हैं, 4 इंची साइज़ के, 5 इंची साइज़ के और 6 इंची साइज़ के। मिस्त्री अपने हिसाब से यूज करता है। तो दोस्तों 4 इंची का जो प्राइस है वह 100 रुपये है और आप 5 इंची कटर ब्लेड देते हो तो उसका प्राइस एक सौ दस रुपये है। यदि आप 6 इंची कटर ब्लेड लेते हो तो उसका 120 या फिर एक सौ तीस रुपये है। तो अधिकतर 5 इंची कटर ब्लेड ही सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। इससे आगे 3 नंबर के ऊपर हम लेते हैं पाइप वाले बैंड। पाइप के अंदर जो बैंड यूज किए जाते हैं वह इस तरह के बैंड यूज किए जाते हैं जिसको हम 1 इंची के बैंड बोलते हैं। इसकी सहायता से हम कोई भी पाइप कहीं पर भी है उसको किसी भी दिशा के अंदर घुमा सकते हैं। हल्के बैंड ही दीवार के अंदर यूज किए जाते हैं। जिस तरह से 10 किलो का जो बंडल पाइप का आता है उसी तरह के सेम यह बैंड होते हैं।
इसके हम प्राइस की बात कर ले तो आठ या फिर नौ रुपये एक पीस का इसका प्राइस है। ये आप दर्जन के हिसाब से भी ले सकते हैं। इससे आगे चार नंबर के ऊपर हम लेते हैं पीवीसी क्लिप। पीवीसी जो क्लिप होती है वह इस तरह की आपको देखने को मिलेगी। इनका उपयोग हम दीवार के अंदर जब हम पाइप लगाते हैं तो पाइप को रोकने के लिए इन क्लिपों का यूज किया जाता है। इसको हम पीवीसी गिट्टी भी बोल देते हैं। एक इंची पाइप के ऊपर एक इंची ही गिट्टी लगाई जाती है, जिसको हम पच्चीस एमएम की गिट्टी बोलते हैं। एक पैकेट के अंदर सौ पीस गिट्टी आती है। एक पैकेट का जो Market Price है वह दो सौ रुपये है। आप कोई बेस्ट कंपनी की लेते हैं, यदि आप लोकल कंपनी की परचेज करेंगे तो आपको एक सौ पचास रुपये के आसपास आसानी से मिल जाएगी। पाँच नंबर के ऊपर हम लेते हैं मॉडलर लोहे के बॉक्स। लोहे के जो बॉक्स होते हैं वह अलग अलग साइज़ के आते हैं। जहाँ पर हमें स्विच सॉकेट वगैरह लगाने हैं तो वहाँ पर हम इन पहले बॉक्सों को दीवार के अंदर कटिंग कर कर लगाते हैं, उसके बाद में इनके ऊपर स्विच सॉकेट लगते हैं। इन बॉक्सों की स्पेशल वीडियो हमने पहले बनाई हुई है। बॉक्स किस साइज के हैं, कितने मॉड्यूल के हैं, इनका क्या प्राइस है, इस तरह की कंप्लीट जानकारी आपको वीडियो के अंदर मिल जाएगी। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। इससे आगे छह नंबर के ऊपर हम लेते हैं जंक्शन बॉक्स, जिनको हम काली डिब्बी भी बोलते हैं। इनका उपयोग हम जहां पर भी हमें पॉइंट देना है, यानी कि दीवार के अंदर हम कहीं पर होल्डर आपको लगाना है, कहीं पर ट्यूबलाइट आपको लगानी है, इसके अलावा कहीं पर आपको बेल लगानी है, इस तरह से जहां पर भी आपको पॉइंट देना है तो वहां पर हम जंक्शन बॉक्स का उपयोग करते हैं। इनका जो प्राइस होता है वह दर्जन के हिसाब से होता है, यानी कि बारह पीस का एक बॉक्स होता है और बॉक्स का जो प्राइस होता है वह एक सौ नब्बे या फिर दो सौ रुपये का रहता है। इससे आगे सात नंबर के ऊपर आता है डीप बॉक्स। डीप बॉक्स दिखने में आपको जंक्शन बॉक्स की तरह दिखाई देगा, परंतु जंक्शन बॉक्स की गहराई कम होती है, डीप बॉक्स की जो गहराई है वह ज़्यादा होती है। जहां पर जंक्शन बॉक्स यूज किए जाते हैं वहां पर डीप बॉक्स भी यूज किए जा सकते हैं। सौ परसेंट में से ओनली पाँच परसेंट लोग ही ऐसे होते हैं जो जंक्शन बॉक्स की जगह डीप बॉक्स यूज करते हैं। वैसे डीप बॉक्स का जो यूज है वह हम सीढ़ियों के अंदर लाइट लगाने के लिए या फिर आजकल दीवारों के अंदर कोई फैंसी लाइट आती है उसको लगाने के लिए इसका हम उपयोग कर सकते हैं। इसको भी आप दर्जन के हिसाब से परचेज कर सकते हैं या फिर आप पीस के हिसाब से परचेज कर सकते हैं। यदि आप इसे पीस के हिसाब से परचेज करेंगे तो लगभग तीस रुपये का एक पीस आपको इसका मिलेगा। आठ नंबर के ऊपर हम लेते हैं एमसीबी बॉक्स। एमसीबी जो बॉक्स होते हैं वह अलग-अलग प्रकार के आते हैं, single door, double door, TPN, इस तरह से अलग-अलग प्रकार के। ये आपको मिस्त्री बताएगा कि आपके घर के अंदर कौन सा एमसीबी बॉक्स लगना है। जैसे कि सिंगल डोर के अंदर आपको सामने एमसीबी दिखेगी, डबल डोर के अंदर अलग से ऊपर कवर होता है, आपको एक भी एमसीबी सामने नहीं दिखेगी। इस तरह से अलग-अलग प्रकार के होते हैं। हमारे घर के अंदर जो पीछे से जो मेन लाइन आती है, मेन लाइन जहां पर आती है वहां पर एमसीबी बॉक्स लगाया जाता है और यहां से अलग-अलग रूम्स की अलग-अलग जगह की लाइट को डिवाइड करके आगे भेज दिया जाता है। इसका जो प्राइस है वह मैं आपको कंफर्म नहीं बता सकता क्योंकि यह अलग-अलग प्रकार के आते हैं और अलग-अलग एमसीबी वे के हिसाब से आते हैं, यानी कि आपको कितने वे का चाहिए, दस एमसीबी का, बारह एमसीबी का, पच्चीस एमसीबी का, इस तरह से अलग-अलग। तो वैसे मैं आपको एक नॉर्मल आइडिया देता हूँ, जैसे कि बारह वे डबल डोर हम बॉक्स लेते हैं तो आपको आठ सौ नौ सौ रुपये के आसपास आसानी से मिल जाएगा।
जब भी हम मॉडलर बिजली फिटिंग कराते हैं तो ये सभी आइटम हम दीवार के अंदर फिट करते हैं। हमने सभी आपको आइटम दिखा दिया और उनके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है। मेरे हिसाब से तो ओनली यही आइटम जो हम बिजली फिटिंग के अंदर यूज करते हैं, इसके अलावा कोई भी आइटम यूज नहीं करते हैं। फिर भी यदि दोस्तों आपको इसके अलावा कोई भी आइटम पता हो जो हम बिजली फिटिंग के अंदर यूज़ करते हैं दीवार के अंदर, तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक भी करना, शेयर भी करना और साथ में आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लेना, ताकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो आपको समय समय के ऊपर मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।